नमस्कार दोस्तो आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में नाइकी के दो बेश्ट सू वेफर फ्लाई और अल्फा फ्लाई में से कौन सा लेना सही होगा उसके बारे मैं ये वीडियो बना रहा हूँ अगर आप लोग आने वाले मैर्थन के लिए कोई एक मैर्थन स्पेस्फिक रनिंग सू लेना चाह रहे हैं तो उसमें आप लोगों का सबसे पहले यही दिमाग में की सबसे बेश्ट सू कौन सा है मैर्थन रनिंग करने के लिए तो जब आप सर्च करोगे तो आप आओगे कि जितने भी नेशनल या इंटरनेशनल इवेंट होते हैं उसमें जो भी टॉप के एथलेट होते हैं वो उनके पास आप देखोगे कि 90% लोग या तो वेपर फ्लाइस इस्तमाल कर रहे होंगे या तो अल्फा फ्लाइस इस्तमा मैं उस बारे में कोई अलग वीडियो बना दूंगा अगर आप लोगों को इस थरा का और या पसंद आता है तो आप कॉमेंट में बोलिएगा मैं और भी दुसरों सूक का और लेकर क्या हूंगा पर आज मैं आप लोगों को वैफर फ्लाइस लेना अच्छा रहेगा कि अल् लास्ट में एक और बोनस चीज बताऊंगा कि आपके लिए कौन सा सूब पर्फेक्ट होगा और ये सब चीज मैं अपना पर्सनल स्टेडी करके और मेरे कुछ सब्सक्राइबर हैं उन लोग का रिभ्यू ले करके मैं आप लोगों को ये वीडियो बना रहा हूं तो सबसे पहला पॉइंट जो आप लोगों को ध्यान रखना है वो है प्राइस दोनों सुमें वेफर प्लाई और अल्फा फ्लाई में आप लोगों को 2000 से लेकर 3000 का डिफ्रेंस मिलेगा वेफर फ्लाई अल्फा फ्लाई से सस्ता में आ जाएगा वही दूसरा चीज आपको डिस्टेंस आप कौन से डिस्टेंस दोड रहे हो ये भी बात बहुत माइने रखता है दोनों जूता खरने पर अगर आप 5 किलोमेटर, 10 किलोमेटर, हाफ मेर्थन आप फुल मेर्थन ये चारो केटेगरी को रन करना चाह रहे हो तो आपको वेफर फ्लाई ज्यादा हेल्प करेगा और वहीं आप हाप मेर्थन और फुल मेर्थन अगर दोड़ना चाह रहे हो तो वहाँ पर आपको अलफा फ्लाई ज्यादा अच्छा काम करेगा इसके अलावा तीसरा पॉइंट आपको वेट दोनों जूतव में आपको सेम टेकलोजी दिखने के लिए मिलेगा सेम फॉम दोनों में इस्तेमाल किया गया है सेम कारवन प्लेट दोनों में इस्तेमाल किया गया है पर अलफा फ्लाई में एरपोर्ड इस्तेमाल किया गया है जो की वेपर फ्लाई में नहीं है जिसके कारण अलफा फ्लाई का वजन थोड़ा सा वेपर फ्लाई से ज़्यादा है चौथा पॉइंट फॉइंट फॉइंट सबसे इंपोर्टेंट है और इसको नोट डाउन आप कर लो ये आपको बहुत हेल्प करेगा मेरे एक सबस्क्राइबर ने यही गलती किया था जिसके कारण उसे आज का डेट में थोड़ा पस्तावा हो रहा है अगर आपका दोड़ने का फॉर्म अच्छा नहीं है अच्छा इन दा सेंस अगर आपका फ्रंट फूट लेंडिंग नहीं है तो आप अलफा फ्लाई नहीं खर दियेगा अगर आपका फ्रंट फूट लेंडिंग होता है आगे से आपका पैर गिरता है पंजाब पे तब ही आपका अलफा फ्लाई ठीक से काम करेगा क्योंकि उसका जो एरपोर्ड है वो जिस परपस के लिए लगाये गया है वो अगर आपका पैर आगे नहीं गिरता है तो वो काम ही नहीं करेगा वो जूटा फिर आपका कोई काम का बचेगा नहीं वो फिर नॉर्मल सू के जिसा रियक्ट करेगा जिस परपस के लिए जिस चीज को ध्यान रखकर इसको डिजाइन किया गया है उसके लिए आपका फ्रंट फूट लेंडिंग होना चाहिए वहीं वेफर फ्लाई में ऐसा कुछ नहीं है यह काफी सिंपल सोफिस्टिकेटिड सू है इसे कोई भी आदमी इस्तेमाल कर सकते है इसमें कोई भी तरह का ज़्यादा दिमाग नहीं लगाया गया है पहुत ही सिंपल आप जितने भी भी एथलेट को देखोगे लोकल इवेंट भी आप देख लीजिए आप मेरे इस वीडियो को इंड होने के बाद में आप कोई भी बड़ा मेरतन उठा लीजिए वहाँ पर देखिएगा वहाँ पर जो आगे के लाइन अप में जो लगे रहते हैं उनके पास यही सू मिलेगा इसके अलावा लोकल इवेंट में भी जो है अच्छा इन दा सेंस अगर आपका प्यार आगे से नहीं गिरता है फ्रट फोट लैंडिंग नहीं होता है तो आपको फैदा नहीं करेगा इसके अलावा अगर आप का इवेंट एक महिने या दो महिने के बाद है तो मैं बोलूँगा कि आप वेपर फ्लाई खर दो जो सब्सक्राइबर ने जो गलती किया वही मैं बता रहा हूँ वो उसके पास हाथ में सिर्फ 20-25 दिन का समय था उसने अल्फा फ्लाई खर लिया था अल्फा फ्लाई में आपको अपना फॉम पे काम करना होगा जो कि आप 10-15-20 दिन में नहीं कर पाओगे कम से कम आपको 3- कुछ नहीं है नॉर्मल जो नए लड़के भी हैं वो भी उसको पहन करके दोड़ेंगे तो वो अपना काम करेगा आपका स्पीड को इनहेंस कर देगा इसके अलावा लास्ट पॉइंट जो की बोनस पॉइंट जो मैं बोला था आपका अगर वेट ये इस बात को ध्यान से सुनिएगा अगर आपका वेट जादा है तो मैं बोलूँगा ये दोनों सू को नहीं खरे दे मेरे एक सब्सक्राइब में ने ये भी गलती किये थी उनका वेट जादा था और उन्होंने वेफर फ्लाई खरे लिया था इससे नुकसान क्या है इससे नुकसान बस ये है कि इसमें जो फॉइम इस्तमाल किया गया है वो बहुत ही सौट बहुत ही रिस्पॉंसिब है अगर आपका वेट जादा है तो वो फॉम जो है जो उसका जो मिड़ सोल है वो दब जाएगा और वो दब जाएगा तो आपका सू जिस चीज के लिए वो बना है वो उस तरह का रिजल्ट नहीं दे पाएगा क्योंकि कोई भी सू सिरिप कार्वन प्लेटेड है या अपने ब्रांड का टॉप का लाइन का है वैसे वो काम नहीं करता है उसको काम करने के लिए उसका हर एक चीज हेल्प करता है उसका अपर उसका लोवर उसका मिड सेक्शन हर एक चीज अगर सही बैलन्स वे में है तभी काम करेगा पर अगर वेट परसनल ये राय रहेगा कि आप पहले अपना वेट को कम किजिए, आप एक BMI के अंदर में आईए, BMI क्या होता है उस पर मैं एक अलग बडियो बना दूँगा, पर आपको क्या करना है, अपना वेट कम करना है, जब आपका वेट सही हो जाए, तब आपको इन दोनों में से ए आपका पोकेट किसको सही बोलता है, वो ले लीजिए, दूसरा, डिस्टेंस, अगर आप छोटा डिस्टेंस से लेकर के फुल मेर्थन तक दोना चारा है, पांच किलो मेटर से लेकर के फोटे, टू किलो मेर्थन, तो आप वेपर फ्लाई कर दीजिए, अगर आप सिरिफ हा अंतर मिलेगा, वेपर फ्लाई हलका होया है, अल्फा फ्लाई से, और फॉर्म, आपको अपना फॉर्म पर करना है, अगर आप फॉर्म फ्रंट फूंट लेंडिंग है, तो अल्फा फ्लाई खर दिए, अगर नहीं है, तो वेपर फ्लाई पर जाईए, और सब में आपको करने हैं इसके लावा मैं हमिशा बोलता हूं कि सिर्फ डे में नया सूप पहने कभी नहीं जाना है तो आपको क्या करना है कि बीच बीच में प्रैक्टिस कर लेना है तक आपके पैर के हिसाब से एडिजस्ट हो जाए बोडी के साफ से एडिजस्ट हो जाए तब और मेरथन के डे में ही इस्तमाल कीजिए अदरवाज इसका फॉर्म बहुत ही सौप्ट है यह खराब हो जाएगा तो यही जानकारी देने के लिए में आया था अगर आपको इसी तरह का कॉंपरिजन वीड से धन्यवाद